क्योंकि कल के प्रोग्रेम में हमने आपको बताया था कि जहां कॉंग्रस की जानिब से कुछ कमेटियां तिश्कील दी गई है और जम्मो कश्मीर से लेकर दिल्ली तक कुछ बड़ी लीडरान को दी गई हैं वहीं भारती जनता पार्टी ने भी कमर कसली है और आज जम्मो पर सबकी नज़रे हैं जहां पर भारती जनता पार्टी की कूर कमेटि का इजलास पार्टी के जम्मो त्रिकोटा नगर वाके दफ्तर में होने जा रहा है और आज दोपहर जब इजलास होगा तो इतलात के मताबिक जी केशन रिडी डॉक्टर जेतेंदर सिंग तरुन चुक सम मुम्किन है कि जिस तरह के से कलम ने आपको बताया था कि कॉंग्रस अपने केंडेट्स को फाइनल कर सकती है इनी कमेटियों के जरिए जो तीन मुक्तलिफ स्टेट्स के साथ जमू कश्मीर के लिए तश्कील दी गई है तो जमू कश्मीर के अंदर भी बीजेपी की अशोक कॉल रुपने जो राज्य सबा है घुलाम अली खटाना के इलावा जो मौझूदा दो रुपने पार्लिमेंट है और मरकजी वजीर भी है डॉक्टर जितेंदर सिंग के इलावा जूगल किशोर शर्मा घुलाम अली खटाना साबिक लाइब वजरियाला डॉक्टर निर्मल सिंग, कुईंदर गुपता, पार्टी के जो नैशनल सेक्रेटरी है डॉक्टर नरिंदर सिंग, पार्टी के जनल सेक्रेटरी जिनमें डॉक्टर डी के मन्याल हैं, साबिक वजीर हैं, सुनिल शर्मा हैं, विबोध गुपता जो इस वक्त 3-5-4 खिते के अंदर हिस्सा होंगे, पार्टी के जो नाइब सुदूर हैं, जिनमें शक्ती राज परिहार हैं, सीनियर लीडर और साबिक रुपने असेम्ली दिविंदर सिंग राना है, इसके लावा पार्टी के कई आला जो तर्जमान हैं, सुनिल सेथी, इसके लावा जील रैना, वक्त बोट की चेर परसन, डॉक्टर द्रक्षा अंदराबी, बीजे पी सेह प्रवारी या कू इन्चार्ज कश्मीर रफीक वानी को भी इस पिटिंग में मदू किया गया है, तो आज ना सिर्फ हिकमत अमली बनेगी कि इंतकाबाद से कबल क्या करना है, बलके जिन उम्मीदवारों को आइसा आइसा होती मीं नजरा लिए, इस भी जरा सीदे लेखिए।